Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Turnbuckle के बारे में। जी हाँ, Turnbuckle एक मैकेनिकल इक्विपमेंट है और उसके पार्ट्स के बारे में जानेंगे इस वीडियो में हम। साथ में हम ये भी जानेंगे कि क्या होता है Turnbuckle और ये कैसे काम करता है और उसको कैसे यूज़ किया जाता है, कहाँ यूज़ किया जाता है। साथ में types of Turnbuckle, जितने भी टाइप्स होते हैं Turnbuckle के, उस पर डिस्कस करेंगे और एक प्रैक्टिकल वीडियो भी हम इसके ऊपर देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर Turnbuckle kya hota hai. तो फ्रेंड्स, Turnbuckle एक तरह का स्ट्रेचिंग स्क्रू जिसे कहा जाता है और उसे ही बॉटल स्क्रू भी कहा जाता है। ये एक ऐसा डिवाइस है जिसको बनाया गया जो कि टेंशन और लेंथ को रोप्स में, जितने भी जैसे वायर रोप रहते हैं उसमें अगर टेंशन देना है तो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही बहुत सारे जो मैकेनिकल इक्विपमेंट्स में अगर आपको एडजस्टिंग करना हो, उसे लॉक करना हो, हाइट कम ज़्यादा करनी हो या फिर उसका डिस्टेंस कम ज़्यादा करना हो तो इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक फ्रेम होता है मेटल का जिसमें दोनों साइड नट लगे होते हैं, दोनों में अपोजिट थ्रेड रहता है, एक में राइट हैंड थ्रेड रहेगा, एक में लेफ्ट हैंड थ्रेड, और दोनों में बोल्ट लगा रहेगा और इसका एंड जो है वो डिफरेंट हो सकता है, आई भी हो सकता है, दूसरा भी हो सकता है। अब Turnbuckle काम कैसे करता है? तो फ्रेंड्स देखिए, दोनों साइड ही यहाँ पर एक रॉड लगा हुआ है जिसे बोल्ट भी कहा जाता है, जिसे स्क्रू रॉड भी कहा जाता है। जैसे ही उसके फ्रेम को एक डायरेक्शन में घुमाएंगे तो एक डायरेक्शन में क्या होगा, दोनों ही बोल्ट जो है फ्रेम के अंदर जाएंगे और अपोजिट डायरेक्शन में अगर फ्रेम को घुमाया जाए तो दोनों ही बोल्ट बाहर आएंगे, यानी कि एक में इसका लेंथ जो है कम होगा, एक में बढ़ेगा। और इसकी मदद से हम किसी भी वायर रोप को, मेटल वायर रोप को हम टेंशन दे सकते हैं। आपने देखा होगा मोस्टली ये वायर रोप्स में इस तरह के Turnbuckle का इस्तेमाल किया जाता है। टर्नबकल्स के पार्ट्स के बारे में डिस्कस करते हैं। तो ये जो दोनों साइड है ये लगा है आई रॉड है और इसे ही स्क्रू रॉड कहा जाता है। ये आई एंड है, देखिए ये दोनों साइड पे लगे हुए हैं, ये कपलर नट है और ये जो बीच में जो है मेटल का फ्रेम जिसमें कपलर नट कनेक्टेड है वो कपलर फ्रेम है। तो ये हो गया आपके Turnbuckle के पार्ट्स। अब देखिए इसका जो स्क्रू रॉड होता है और इसका जो नट होता है कपलर नट, उसमें एक में राइट हैंडेड थ्रेड रहेगा, एक में लेफ्ट हैंडेड थ्रेड रहेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जब आप फ्रेम को एक डायरेक्शन में घुमाएंगे
तो दोनों ही बोल्ट जो है वो अंदर की तरफ जाएंगे।
आएंगे यानी कि टाइट होंगे, और जब उसको अपोजिट डायरेक्शन में घुमाएंगे तो दोनों ही आपके जो स्क्रू रॉड्स नट है, बोल्ट है, वो बाहर की तरफ जाएंगे।
अब टाइप ऑफ टर्न बकल्स के बारे में डिस्कस करते हैं। According to type of rod screw के एंड, यानी उसमें जो रॉड स्क्रू का इस्तेमाल किया गया है, जो बोल्ट्स का इस्तेमाल किया गया है, उसके एंड के आधार पर पांच टाइप के होते हैं। आई टू आई दोनों साइड आई रहेगा, जॉ एंड जॉ दोनों साइड जॉ रहेगा, जॉ एंड आई एक साइड में जॉ एक साइड में आई, हुक एंड आई एक साइड में हुक एक साइड में eye, and hook and hook यानी कि दोनों ही साइड में हुक रहेगा। तो अकॉर्डिंग टू इसके type of body frame, frame body के अकॉर्डिंगली अगर हम कहें तो दो टाइप के आपके टर्न बकल्स होते हैं। देखिए पहला जो इमेज में आप देख रहे हैं ऊपर में, पहला है क्लोज्ड बॉडी टाइप। इसमें जो आपका फ्रेम रहेगा Turnbuckle का वो क्लोज टाइप का रहेगा। और दूसरा जो नीचे में आपको इमेज दिख रहा है वो है ओपन बॉडी। तो ये हो गया आपका ओपन बॉडी Turnbuckle, इसका जो फ्रेम है वो ओपन है। अब देखिए फील्ड में हम देखते हैं, देखिए ये हमारा Turnbuckle है, आई टू आई Turnbuckle है।